मोरल डाउन होने के बाद डबल एनर्जी के साथ कैसे स्टडी करें, ऐसा क्या करें कि फिर से चीजें इंटरेस्टिंग हो जाएं, एक नंबर से नहीं हुआ। देखिए, किसी भी Exam में एक नंबर से ना होने का मतलब क्या होता है? Super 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 frustration, right? That's definite because you were so close, you were so close to qualify the exam. But there is a positive side also of the same story, that in an all India competition जहां पर इतने कम लोगों का सिलेक्शन हुआ है, करोड़ों लोग बैठे थे उस Exam में, कुछ लाख लोगों का सिलेक्शन हुआ है, वहां पर आप एक नंबर से रह गए, इसका मतलब आपके अंदर पोटेंशियल है, आपके अंदर पोटेंशियल है। कोई एक क्वेश्चन तुम्हारा गलत नहीं हुआ होता तो तुम अंदर होते। तो स्टोरी को इधर से देखो यार, प्लीज, देखना ही पड़ेगा। जिंदगी यही चीज है कि जिंदगी में हताश होने के बजाय उस सिचुएशन को क्या हम किसी और तरीके से देख के अपने आप को पंप करके आगे बढ़ सकते हैं। तो मैं तो यही कहूंगा, मैं इसको ऐसे देख रहा हूं, तुम ऐसे देखो कि तुम किसी, तुम अपने आप को दूसरों की नजरों से देखने की कोशिश करो। इंसान ऐसा कर सकता है थोड़ी देर के लिए। Become a third person and watch it, this situation, कि somebody has got 75 raw marks and missed exam by 1 mark. What to do? What you will say to him? That's where your answer is. You will say कि try one more time. You have potential because you were slow close in cracking it. You can make it bigger. That's what the life is. तनिक अगर उम्मीद दिख रही है ना, जैसे एक कहानी थी, बहुत पॉपुलर स्टोरी है बुद्धिज्म में, और वो स्टोरी ये है कि एक आदमी था, उसके हाथ में बड़ी मशाल थी और उसको 20 किलोमीटर दूर एक पहाड़ पे जाना था, रात थी, तो उसकी मशाल की जो रोशनी थी वो 100 मीटर तक पहुंच रही थी। तो वो आगे इसलिए नहीं बढ़ रहा था क्योंकि वो कह रहा था कि 100 मीटर के आगे उसको कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, तो वो 10 मील का रास्ता कैसे तय करेगा? 10 मील पहाड़ तो 10 मील दूर है, लेकिन उसके हाथ की जो मशाल है वो तो 100 मीटर का ही रास्ता दिखा रही है, तो मैं कैसे इसको पार कर पाऊंगा रास्ते को? तो वो बैठ गया कि हमसे तो नहीं हो पाएगा। लेकिन बगल में एक बढ़िया सा बूढ़ा आदमी निकला और उसके हाथ में एक दिया थी, और उस दिए से तो मुश्किल से 2 कदम दिखाई दे रहा था और वो आदमी बढ़ा चला जा रहा था। तो इस आदमी ने उसको रोका कि अरे मूर्ख बुढ़े, ये 10 मील पहाड़ तुझे जाना है और तुम, तुम्हें क्या लग रहा है तुम इस दिए से पहुंच पाओगे? मेरे पास तो मसाल है जो 100 मीटर दिखा रही है, तब भी मैं नहीं जा रहा हूं, क्योंकि 100 मीटर के बाद क्या, 100 मीटर के बाद क्या, मुझे तो 100 ही मीटर दिखाई दे रहा है, मुझे 10 मील जाना है।
तो उसने कहा बात तो तुम्हारी सही है, लेकिन जब मैं एक कदम आगे लेता हूँ तो उस दिए का रोशनी भी एक कदम आगे बढ़ जाता है, तो मेरे लिए दस मील क्या, मैं तो सौ मील आगे निकल जाऊँगा। तो यही होता है कि थोड़ा सा, थोड़ा सा आपको प्रकाश दिखे, उसी को पकड़ के आगे बढ़ जाओ, वरना तो बैठे रह जाओगे। पचहत्तर नंबर हैं तुम्हारे, एक नंबर से रह गया, बहुत करीब हो, एक कदम बढ़ा के अंदर गिर जाते तुम। तो बस वही रोशनी है तुम्हारे लिए, दिए की रोशनी, और वो दिए की रोशनी पकड़ के आगे बढ़ते जाओ तो पहुँच जाओगे, वो फासला मिट जाएगा। एक कदम और आगे लोगे तो एक कदम और रोशनी बढ़ जाएगी, एक एक स्टेप लोगे आगे। क्योंकि अगर आप सीधा सोचोगे कि यार मुझे वहाँ पहुँचना है और अभी तो मेरी तैयारी नहीं है, तो आप नहीं पहुँच पाओगे, क्योंकि डर लगेगा। लेकिन आप एक कदम तो आगे लो, एक एक कदम लेके आगे बढ़ो, पहुँच जाओगे। Alright, you will reach your goal for sure.